अगर ये मचली कभी आपसे चिपक जाए तो तुरेंट डॉक्टर के पास चले जाना दरसल इस मचली का नाम है रेमोरा फिश और इसके निचले हिस्से में बने इन फ्लैप्स के कारण ये बड़ी मचलियों से आसानी से चिपक जाती है लेकिन अगर ये किसी इनसान की बॉड़ी से लंबे समय तक सिपक जाए तो उस जगा पर इस तरह के निशान बन जाते हैं जो की बहुत दर्द भी देते हैं असल में ये मचली शार्क और वेल जैसी बड़ी मचलियों से चिपकी रहती है